नमस्कार, PP News Line के प्राइम टाइम में आप सबका स्वागत। मैं हूं रजनी अनुपम। आइए नजर डालते हैं अब तक की प्रमुख सुर्खियों पर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मां हीराबेन को कई जगह अर्पित की गई श्रद्धांजलि, आत्मा की शांति के लिए की गई प्रार्थना। गांधीनगर अस्पताल में विकास कार्यों की हुई शुरुआत, मेयर राजेंद्र शर्मा ने किया उद्घाटन। वेजिटेबल एंड फूड एसोसिएशन सब्जी मंडी परेड का प्रदर्शन, मंडी में साफ सफाई करने की की मांग। शिवसेना ने खोला शिकायत एवं सहायक केंद्र, दर्जनों ने थामा शिवसेना का दामन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मां हीराबेन की मौत के बाद देश भर में उनके लिए श्रद्धांजलि कार्यक्रमों का आयोजन किया जा रहा है। जम्मू नगर निगम ने भी हीराबेन की याद में श्रद्धांजलि कार्यक्रम का आयोजन किया, जिसमें मेयर राजेंद्र शर्मा, निगम के आयुक्त राहुल यादव, पार्षद व अन्य गणमान्य लोग मौजूद रहे। इस दौरान हीराबेन को श्रद्धांजलि अर्पित कर उनकी आत्मा की शांति के लिए प्रार्थना की गई। मेयर ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनके परिवार के साथ संवेदना व्यक्त की और इस दुख की घड़ी में उनके साथ एकजुटता व्यक्त की। भाजपा की कश्मीर इकाई ने पीएम मोदी की मां हीराबेन को श्रद्धांजलि दी। पार्टी प्रवक्ता अल्ताफ ठाकुर ने कहा कि उन्हें पीएम की मां के निधन पर गहरा दुख है। उन्होंने कहा कि मां की जगह कोई नहीं ले सकता और वे ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि दिवंगत आत्मा को शांति प्रदान करे। तरुण चुघ ने भी प्रधानमंत्री की मां के निधन पर दुख जताया। उन्होंने कहा कि पीएम मोदी की मां के निधन की खबर सुनकर दुख हुआ। उन दिवंगत लोगों को मेरी अश्रुपूर्ण श्रद्धांजलि, जिनकी जगह को भरा नहीं जा सकता। दुख की इस घड़ी में मैं मोदी जी के प्रति संवेदना और एकजुटता व्यक्त करता हूं।
ਮਾਂ ਇੱਕ ਆਪਣੇ ਆਪ 'ਚ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਸ਼ਬਦ ਹੈ। ਮਾਂ ਪੂਰਨ ਸ਼ਬਦ ਹੈ। ਮਾਂ ਉਹ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਘੜਦੀ ਹੈ, ਮਾਂ ਉਹ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਬਣਾਉਂਦੀ ਹੈ। ਅੱਜ ਸਵੇਰੇ ਜਦੋਂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਮੋਦੀ ਜੀ ਦੇ ਮਾਤਾ, ਸਾਡੀ ਮਾਤਾ ਹੀਰਾਬਾਈ ਜੀ ਦੇ ਨਿਧਨ ਦਾ ਸਮਾਚਾਰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਇਆ, ਬੜਾ ਦੁੱਖ ਲੱਗਾ। ਮਾਤਾ ਜੀ ਦਾ 100 ਵਰਸ਼ ਦਾ ਜੀਵਨ ਕਰਮ ਯੋਗੀ ਤਪਸਵੀ ਜੀਵਨ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਭਗਵਾਨ ਅੱਗੇ ਸਮਰਪਿਤ ਕੀਤਾ। ਭਗਤੀ, ਤਪੱਸਿਆ ਔਰ ਕਰਮ ਦੀ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ਤਾ ਕਰਨਾ, ਉਹ ਤਾਂ ਉਹ ਤਿੰਨਾਂ ਦੀ ਤਰਵੇਣੀ ਸੀ ਮਾਤਾ ਜੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਵਰਗੇ ਨੇਤ੍ਰਿਤਵ ਨੂੰ ਗੱਡਿਆ। ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਸ਼ਰਧਾ ਭੇਂਟ ਕਰਨਾ, ਪ੍ਰਣਾਮ ਕਰਨਾ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਰਲਤਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦਾ ਮਮਤਾ ਭਾਵ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਛਵੀ ਕਦੀ ਵੀ ਭੁੱਲੀ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੀ। ਮਾਵਾਂ ਠੰਡੀਆਂ ਛਾਵਾਂ। ਪਰਮ ਪਰਮ ਪ੍ਰਾਤਮਾ ਪਰਮ ਪਿਤਾ ਪ੍ਰਮਾਤਮਾ ਅੱਗੇ ਮੇਰੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ, ਸਤਿਗੁਰ ਅੱਗੇ ਬੇਨਤੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਲਵੋ।
ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਸ਼ਾਂਤੀ ਪ੍ਰਦਾਨ ਕਰੋ। ਮੇਰੀ ਰੱਬ ਅੱਗੇ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਘੜੀ 'ਚ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਿੱਤਰ ਜਨ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸ਼ੁਭ ਚਿੰਤਕਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਦੁੱਖ ਸਹਿਣ ਦੀ ਤਾਕਤ ਦਿਓ। ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਵਿਅਕਤੀਤਵ ਸੀ। ਉਸ ਵਿਅਕਤੀਤਵ ਦਾ ਸੰਘਰਸ਼, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜੀਵਨ ਦੇ ਪਲ ਪਲ ਦਾ ਸੰਘਰਸ਼, ਜਿਨਨੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਮੋਦੀ ਜੀ ਵਰਗਾ ਤਪਸਵੀ, ਭਗਤੀ ਵਾਲਾ, ਦੇਸ਼ ਵਾਸਤੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਵਿਅਕਤੀ ਖੜਾ ਕੀਤਾ। ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਸਲਾਮ ਕਰਨਾ। ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਘਟਨਾ ਹੈ।
विकास कार्यों को बढ़ावा देते हुए आज जम्मू के गांधीनगर अस्पताल में फाउंटेन्स और हाई मास्ट लाइट्स लगाई गईं। इस काम का उद्घाटन जम्मू नगर निगम के मेयर राजेंद्र शर्मा द्वारा किया गया। इस मौके पर उनके साथ स्थानीय पार्षद व अन्य गणमान्य लोग मौजूद रहे। मेयर ने कहा कि जम्मू शहर में जगह-जगह पर सौंदर्यीकरण और विकास कार्य करवाए जा रहे हैं और ये आगे भी जारी रहेंगे।
स्मार्ट सिटी के तहत 83 लैक्स का जो ओवरऑल प्रोजेक्ट था, उसमें से 8.5 लाख रुपए का प्रोजेक्ट का यहाँ काम हुआ है, जिसमें एक फाउंटेन और हाई मास्ट लाइट दोनों यहाँ इंस्टॉल हुई हैं। हॉस्पिटल की एडमिनिस्ट्रेशन को और स्पेशली डॉक्टर प्रवीण योगराज जी और हमारे डॉक्टर अरुण जी को, इनको बधाई है कि इनकी देख रेख में ये काम किया है और पूरी हॉस्पिटल की एडमिनिस्ट्रेशन पूरे अच्छे तरीके से ये चला रहे हैं। और ये सभी डेवलपमेंट के काम जम्मू शहर में हमारे माननीय उपराज्यपाल मनोज कुमार सिन्हा जी की अध्यक्षता में चल रहे हैं और मोदी जी ने जो जम्मू को स्पेशल पैकेज दिया था स्मार्ट सिटी का, उसके तहत हो रहे हैं।
वेजिटेबल एंड फूड एसोसिएशन सब्जी मंडी परेड द्वारा आज जम्मू नगर निगम के खिलाफ प्रदर्शन किया गया। प्रदर्शनकारियों ने नारेबाजी कर नाराजगी जताई। प्रदर्शनकारियों ने कहा कि जम्मू नगर निगम स्मार्ट सिटी के तहत कई काम करने का दावा कर रहा है और असल में जमीनी स्तर पर कुछ भी नजर नहीं आ रहा। उन्होंने कहा कि उनकी सब्जी मंडी में साफ सफाई की कोई व्यवस्था नहीं है, गलियां नालियां टूटी हुई हैं, जिनकी वजह से लोग परेशान हैं। उन्होंने इस मामले की कार्यवाही करने की मांग की।
बार बार मुझे फोन करते हैं कि प्रेसिडेंट साहब आप आइए, इसका कोई हल निकालिए। इसका हल मेरे पास क्या है? मैं यही उनको बोलूंगा कि यहाँ पर आओ, अपना कैंप लगाओ, जो भी पत्थरों की जो भी इनकी मतलब है वो अपनी पूरी करो। ये अनपढ़ लोग हैं, ये नहीं जा सकते हैं साइबर कैफे में, नहीं ये भर सकते हैं। तो हमारा बार बार इनको कहने का यही मकसद है कि इन्होंने बोला था ये यहाँ पर बिजली लगेगी, कुछ नहीं हुआ, ना कोई बिजली है ना पानी है। ये देखिए पीछे पाइपें टूटी हुई है, कचरा तो आपने देख ही लिया, सारे नाले बिल्कुल बंद पड़े हुए हैं। पहले ये महीने में एक बार जब हमारी छुट्टी होती थी 31 को या 30 को, तो सारी सफाई करते थे, ये नाले भी बंद करते थे, नाले की भी सफाई होती थी। आज तो मैंने देखा 6 महीने हो गया, ना कोई नाले वाला सफाई करने के लिए आया, ना उनको कोई रिपेयर करने के लिए आया। हम जाते हैं, बोलते जरूर हैं कि आज नहीं, कल आपका काम शुरू हो जाएगा। हमें वो बता दो कि वो कल कब आएगा। हम बार बार यही इनसे पूछने जाते हैं। धन्यवाद।
शुक्रिया बात। तो ये तस्वीरें आप सामने।
नए साल को लेकर श्री माता वैष्णो देवी भवन में तैयारियां शुरू हो गई हैं। अब आरएफआईडी कार्ड के बिना किसी भी यात्री को माता के दर्शन करने की अनुमति नहीं होगी। मास्क पहनना भी बहुत ज़रूरी है। भीड़ प्रबंधन यानी कि पूरे रास्ते में भीड़ भाड़ को मैनेज करना, विशेष रूप से भवन क्षेत्र में प्रवेश को अलग अलग करना, भवन में निकास कार्य और 500 से अधिक सीसीटीवी कैमरों में सभी जगहों पर निगरानी इसमें शामिल है। श्री माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड भी इसे लेकर सतर्क है और मां वैष्णो देवी के दर्शन के लिए मास्क को अनिवार्य बना दिया गया है। इसके साथ ही आरती में शामिल होने और भवन पर दर्शन के लिए कतार में खड़े रहने के दौरान श्रद्धालुओं को मास्क पहनना होगा। नववर्ष पर भीड़ प्रबंधन श्राइन बोर्ड की समीक्षा भी रहेगी। ये जानकारी देते हुए श्राइन बोर्ड के सीईओ अंशुल गर्ग ने बताया कि सभी श्राइन बोर्ड एवं भवन पर तैनात सुरक्षा कर्मियों को मास्क पहनने को कहा गया है।
देखिए, यात्रा के लिए जो नंबर्स हैं वो पहले से रिस्ट्रिक्टेड हैं कोर्ट की डायरेक्शंस के हिसाब से जो फिफ्टी थाउजेंड की एक सीलिंग फिक्स्ड की गई है पर्टिकुलर डे पे, और लेकिन ये एक डायनामिक फिगर रहती है सिचुएशन को देखते हुए कि उस दिन भवन पर कितने लोग हैं और किस स्पीड से जो है यात्री दर्शन करके वापस लौट रहे हैं। तो उसी के लिए हमारी जो इन्फोर्समेंट टीम्स हैं उस दिन तैनात रहेंगी भवन पर, ताकि जो जिन यात्रियों ने दर्शन कर लिए उनको तुरंत कटरा की तरफ रवाना किया जा सके और यात्री कम से कम समय पर भवन पर रुकें। सिर्फ वही यात्री जिनकी बुकिंग्स हो भवन पर, सिर्फ वही यात्री भवन पर स्टे करें और बाकी सभी लोग दर्शन करते ही वापस कटरा की तरफ प्रस्थान करें। उसके लिए भी हमने डेडिकेटेड टीम्स डिप्लॉय की हैं ताकि कम से कम टाइम में लोग वापस आ सकें और ज़्यादा से ज़्यादा यात्रियों को हम उस दिन दर्शन की फैसिलिटीज़ दे सकें, ताकि उनको किसी प्रकार की इनकन्वीनियंस ना हो। तो उस नंबर के हिसाब से और वो होल्डिंग कैपेसिटी के हिसाब से ही हम यात्रियों को भवन की तरफ रवाना करेंगे। और जैसा जो दूसरा पॉइंट आपने कहा होल्डिंग एरियाज के, के बारे में, तो होल्डिंग एरियाज हमारे पास यात्रा ट्रैक के ऊपर चार लोकेशंस पर डेडिकेटेड होल्डिंग एरियाज हमारे पास बने हुए हैं। सबसे पहला ऑब्वियसली कटरा के अंदर हमारा सबसे बड़ा होल्डिंग एरिया रहता है, ताकि अगर कोई भी यात्रा ट्रैक के ऊपर हमें रिस्ट्रिक्शंस करनी पड़ती हैं तो कटरा में यात्री रुक सकते हैं, हमारे अकोमोडेशंस भी अवेलेबल हैं। उसके बाद अर्धकुंवारी में हमारा एक बड़ा हॉल्टिंग पॉइंट रहेगा, जहाँ पर एक सीनियर ऑफिसर भी एज यात्रा ऑफिसर डिप्लॉयड रहेंगे थर्टीएथ से लेकर सेकंड तक चार दिनों में जॉइंट सीओ या डिप्टी सीओ रैंक के ऑफिसर रहेंगे जो इस यात्रा को रेगुलेट करने के लिए अर्धकुंवारी के होल्डिंग एरिया को रेगुलेट करेंगे। तीसरा हमारे पास सांझी छत में एक होल्डिंग एरिया डेडिकेटेड रहेगा, वहां पर भी हम यात्रा को होल्ड कर सकते हैं एज एंड when required. चौथा हमारे पास होल्डिंग एरिया मनोकामना जोन में रहेगा, ताकि मनोकामना एरिया के अंदर भी हम आने वाले क्राउड को जो कि खास करके बैटरी कार ट्रैक के जरिए पहुंच रहा है उनको वहां पर हम होल्ड कर सकते हैं, अगर हमें लगता है कि भवन एरिया के अंदर एक्सेसिव क्राउड या फुटफॉल हो रहा है। तो इन होल्डिंग एरियाज को सुपरवाइज करते हुए सीनियर ऑफिसर्स रहेंगे उस दिन। और जो मैंने पहले भी कहा, होल्डिंग एरियाज का इस्तेमाल में तब लाया जाएगा जब हमारे को आरएफआईडी कार्ड के आरएफआईडी ट्रैकिंग के जरिए मालूम चलेगा कि किस एरिया में कितने लोग।
कश्मीरी पंडित कर्मचारी जो लगातार जम्मू स्थानांतरित करने की मांग कर रहे हैं, उन्होंने आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की माताजी के निधन पर उन्हें भावभीनी श्रद्धांजलि अर्पित की।
अब वक्त हो चला एक ब्रेक का, मिलते हैं ब्रेक के बाद।
रंगीन खबरों की परत दर परत खोलता है तबसरा।
तबसरा बयां करता है खबर के पीछे की कहानी।
पीर पंचाल से सब कुछ दिखता है।
ब्रेक के बाद बढ़ते हैं अगली बड़ी खबर की ओर। 16 कोर के कमांडर के रूप में कार्यभार संभालने के कुछ दिनों बाद लेफ्टिनेंट जनरल संदीप जैन ने वीरवार को राजौरी में एस ऑफ स्पेड्स डिवीजन का दौरा किया। इस दौरान उन्होंने अधिकारियों के साथ बैठक कर दिशा निर्देश जारी किए। साथ ही सेना के जवानों से मुलाकात कर उनका हौसला भी बढ़ाया। उन्होंने काफी लंबे समय तक सेना के उच्च अधिकारियों के साथ बातचीत की और कहा कि घुसपैठ को रोकने के लिए सभी जरूरी कदम उठाए जाएं। साथ ही अंदर के क्षेत्रों में भी सुरक्षा व्यवस्था को बेहतर बनाया जाए, ताकि क्षेत्र में अगर आतंकी किसी प्रकार की गतिविधि को अंजाम देने का प्रयास करते हैं तो उनके प्रयास को विफल किया जा सके। दक्षिण कश्मीर के जिला अनंतनाग में भीषण आग लगने का मामला सामने आया। घटना शुक्रवार सुबह 3 बजे के करीब की है। आग ने एक के बाद एक 13 घरों और 10 दुकानों को अपनी चपेट में ले लिया। घटना का पता चलते ही आसपास के लोग इकट्ठा हो गए। अग्निशमन विभाग को भी सूचित किया गया। मौके पर पहुंची अग्निशमन विभाग की टीम ने आग पर काबू पा लिया। अधिकारियों ने बताया कि आग लगने से 10 सिलेंडर ब्लास्ट हो गए। समय पर की गई कार्रवाई से करीब 200 घरों को भीषण आग की चपेट में आने से बचाया गया। आग ने फिर 13 घर और 10 दुकानों को भारी नुकसान पहुंचाया। विभागीय अधिकारी ने आगे बताया कि घटना स्थल से फायरिंग सर्विस स्टेशन सिर्फ आधा किलोमीटर की दूरी पर है। दमकल की गाड़ियां तुरंत मौके पर पहुंची और आग पर काबू पाने का प्रयास शुरू किया। पानी की पर्याप्त उपलब्धता और स्थानीय लोगों के साथ से अग्निशामकों ने अपने सर्वश्रेष्ठ का प्रयास किया और कई घरों को बचा लिया। ऑपरेशन के दौरान एक दमकल कर्मी घायल हो गया, उसे गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज अनंतनाग में भर्ती कराया गया। आतंक के खात्मा करने के लिए सुरक्षा बलों द्वारा कई अभियान चलाए जाते हैं। जानकारी के मुताबिक साल 2022 में सुरक्षा बलों द्वारा 116 मुठभेड़ों में 185 आतंकवादियों को मौत के घाट उतार दिया गया है। मारे गए आतंकियों में 55 विदेशी आतंकी, 90 लश्कर तैयबा और उसके hit squad, the Resistance Front और 54 जैश ए मोहम्मद के आतंकी थे। आपको बता दें कि श्रीनगर और उसके साथ सटे इलाकों में 11 और जम्मू व उसके साथ सटे क्षेत्रों में दो बार ही सुरक्षा बलों और आतंकियों के बीच मुठभेड़ हुई है। इस साल लगभग 109 स्थानीय युवक आतंक की राह पर गए हैं, लेकिन साथ ही इस बात की जानकारी भी मिली है कि इस साल का रिकॉर्ड पिछले कई सालों के मुकाबले में सबसे कम पाया गया, जो एक उपलब्धि के तौर पर देखा जा रहा है। साल के शुरुआती महीने में ही अधिकतर आतंकी मारे जा चुके हैं। लश्कर का सबसे मजबूत गढ़ कहे जाने वाले बांडीपोरा जिले में इस साल सुरक्षा बलों और आतंकियों के बीच तीन मुठभेड़ें हुई, जिसमें जैश के दो आतंकी मारे गए थे। टाइम के आज के इस अंक में बस इतना ही। मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाजत और आप देखते रहिए PP News Line. नमस्कार।
जम्मू में आई टेस्टिंग की साइंटिफिक और मॉडर्न टेक्नोलॉजी के लिए हमेशा याद रखें
जेम ऑप्टिशियंस,
जहां पर रखा जाता है आपकी हर जरूरत का ख्याल।
Gem Opticians with the facility of eye exercise, A scan biometry, pachymetry और ऑटोमेटेड फील्ड एनालाइजर।
और हाँ, हमारे यहाँ बढ़िया क्वालिटी के ब्रांडेड स्पेक्टिकल्स, सनग्लासेस और कॉन्टैक्ट लेंसेज मिलते हैं।
आपका भरोसेमंद एक ही नाम,
जेम ऑप्टिशियंस, गांधीनगर।
जेम ऑप्टिशियंस, नई बस्ती।
जेम ऑप्टिशियंस, अम्फल्ला।
जेम ऑप्टिशियंस, त्रिकुटा नगर।